हेलो बच्चों, हम लोग अभी तक देखो एक वीडियो कर चुके हैं। इस वीडियो के शुरू में मैं बोला था कि वन शॉट वीडियो बनाऊंगा और एक ही वीडियो में खत्म कर दूंगा, लेकिन वीडियो बहुत ज्यादा बड़ा बन रहा था, इसके लिए मैं पार्ट पार्ट में ब्रेक कर दिया हूं। एक ही वीडियो में मैं अगर मैं पूरे क्वेश्चन को करवाता, चार क्वेश्चन करवाऊंगा। देखो आप पहला ही वीडियो में हम लोग को बीस से पच्चीस मिनट लग गया, ठीक है, पहला क्वेश्चन में ही, ठीक है। तो मैं क्या कर रहा हूं, अब दूसरा क्वेश्चन और तीसरा क्वेश्चन, चौथा क्वेश्चन, मैं चार ही क्वेश्चन कराऊंगा और आप लोगों का कंसेप्ट क्लियर कर दूंगा। लेकिन जब मैं चारों क्वेश्चन एक बार में बनाऊंगा सोचा, तो वीडियो का लेंथ बहुत बड़ा हो गया, कम से कम डेढ़ दो घंटे में बनता। तो इसलिए मैं क्या कर रहा हूं, पूरा क्वेश्चन एक ही वीडियो में ना देकर जैसे पहले चलता आ रहा है, भाग एक, भाग दो, भाग तीन, ऐसा करके दूंगा। तो देखते हैं कितने भाग तक जाएगा। क्वेश्चन चार ही रहेंगे, उससे ज्यादा नहीं रहेंगे। तो ठीक है, तो हम लोग देखते हैं, एडजस्ट करते हैं। जैसे टाइम ज्यादा लग जाएगा तो हम लोग को एक ही वीडियो में ना करके हम लोग और वीडियो में कर देंगे, लेकिन टाइम कम लग जाएगा तो कम वीडियो बन जाएगा। क्वेश्चन समझ में आया जो मैं बोला? क्वेश्चन क्या मतलब मैं जो बोल रहा हूं मतलब वो समझ में आया ना? ठीक है, चलो ठीक है। तो यहां पर से देखो क्वेश्चन टू, दीर्घवृत्त एक्स स्क्वायर बटा सोलह प्लस वाई स्क्वायर बटा नौ इज इक्वल टू एक से घिरे क्षेत्र का क्षेत्रफल ज्ञात करना है। ध्यान से देखो, अब इसमें ना यहां पे जैसे बोल दिया था ना प्रथम पाद, वैसा नहीं बोला है, तो उसका मतलब पूरे जगह को लेना है। ध्यान से देखना मैं क्या बोल रहा हूं। अब मैं पहले तो दीर्घवृत्त बनाओ आप, पहले तो दीर्घवृत्त उसमें बनाए थे ना हम लोगों को क्या क्या गिवन था, हम लोग को क्या क्या गिवन था इससे पहले वाले में। हम लोग को एक परवलय गिवन था, एक्स की लाइन गिवन थी और y is equal to four, तो सबको हम लोग बनाए। तो वैसे ही इसमें क्या दिया है, इसमें सिर्फ एक दीर्घवृत्त दिया है, तो दीर्घवृत्त को बनाएंगे, ठीक है। यहाँ पे कैसे रखते हैं एक्स स्क्वायर, ये देखो ये कैसा होता है, ये ये यहाँ पर से कंपेयर करना, ये होता है एक्स स्क्वायर बटे ए स्क्वायर और यहाँ पे रहता है वाई स्क्वायर बटे बी स्क्वायर होता है। तो यहाँ पे से ए की वैल्यू क्या आ जाएगी, चार आ जाएगी। ए की वैल्यू चार होगी तभी तो चार का स्क्वायर सोलह होगा, तभी तो चार का स्क्वायर सोलह होगा ना। तो यहाँ पे ए क्या दिया हुआ है, ध्यान से देखो, यहाँ पे ए क्या दिया हुआ है, ए क्या दिया हुआ है इस क्वेश्चन में, ए दिया हुआ है सर चार, बी क्या दिया हुआ है, बी सर तीन दिया हुआ है, बी तीन दिया हुआ है, तभी तो तीन का स्क्वायर नौ होगा, है ना। तुलना करो भाई, बस तुलना करने बोल रहा हूं। चलो ठीक है, तो दीर्घवृत्त देखो बनाते कैसे हैं, ध्यान से देखना बनाते कैसे हैं, ये ऐसे देख लो, थोड़ा सा इस टाइप का रहता है, ये किधर है। अब इसको बनाते कैसे मैं अभी आप लोगों को सिखा देता हूं, है ना। ये ये देखो, बस ध्यान से देखते रहना। यहां से यहां तक का जो डिस्टेंस होता है वो ए होता है, ये ए होता है मेरा, यहां से लेकर यहां तक ए होता है, और ए क्या है, चार है, ये चार।
ये क्लियर है क्या बात सबको? यस सर। और इस बिंदु से लेकर इस पॉइंट तक ये वाई अक्ष में जो काट रहे हैं ना, ये एक्स अक्ष और ये वाई अक्ष, वाई अक्ष, तो इस पॉइंट से मूल बिंदु जीरो जीरो से लेकर यहां तक का जो डिस्टेंस होता है ये होता है बी, और बी कितना है? तीन। तो अगर आप लोग गौर कर पा रहे होगे तो ध्यान से देखना, मैं इस तरफ ज्यादा लिया हूं और इस तरफ कम लिया हूं। क्यों ऐसा? क्योंकि देखो यहां पे चार है तो ऑब्वियसली चार है तो ये ज्यादा होगा, तीन है तो ये कम होगा, है ना। अगर मान लो ये चार होता तो ये मैं बड़ा लेता और फिर ये तीन रहता तो इसको छोटा लेता। क्लियर है यहां तक बात? ऐसे बनाते हैं, ठीक है भाई। अगर दोनों बराबर होता तो दोनों तरफ मैं बराबर लेता, दोनों तरफ मैं बराबर लेता। तो ये ए जो है ना ये ज्यादा है बी से, तो इस तरफ मैं झुकाव ज्यादा रखा, इस तरफ है ना डिस्टेंस ज्यादा रखा, ये है। अब इसमें क्या बोल रहे हैं, से घिरे क्षेत्र का क्षेत्रफल ज्ञात करना है। हमको एक ही हम लोग को ग्राफ दिया हुआ है, एक ही ग्राफ दिया हुआ है, तो हम लोग क्या करते हैं, वो पूरा ग्राफ यूज होना चाहिए। जैसे कि इसमें तीन ठो दिया हुआ था, एक ग्राफ ये और ये तीन दिया हुआ था, देखो तीनों हम लोग का टच हुआ था, तीनों टच हुआ था और ये क्या था, पूरा बंद था, पूरा बंद था। इसमें सिर्फ एक दिया हुआ है, एक दिया हुआ है, तो इस पूरे को लेना है, इस पूरे को, इस पूरे को लेना है और बंद है, देख लो पूरा हम लोग का क्या हो रहा है, टच हो रहा है। पूरा हम लोग का जो शेडेड रीजन है वो ग्राफ को टच कर रहा है, ग्राफ को टच कर रहा है ये। अब हम लोग क्या करेंगे, ध्यान से देखना, अब हम लोग क्या करने वाले हैं, ध्यान से बस देखते रहना। अब हम लोग ना क्या करने वाले हैं वो मैं बता रहा हूँ। अब हम लोग एक्स अक्ष के सापेक्ष निकालते हैं, नहीं बोला है एक्स अक्ष आपकी मर्जी है, एक्स के, के सापेक्ष निकालो कि वाई के सापेक्ष निकालो, आंसर एक आएगा। मैं क्या कर रहा हूं ना, अब ये जो है, जो मेरा आयात है, इसको मैं कंसीडर कर रहा हूं सिर्फ इस पहले क्वाड्रेंट को, ये पहले क्वाड्रेंट में बस मूव कर रहा हूं, इस पहले क्वाड्रेंट में बस मूव कर रहा हूं, इस पहले क्वाड्रेंट में मूव कर रहा हूं। देखो एक्चुअली ना ये भी इधर भी ना चार होता, डायग्राम ढंग से दिख रहा नहीं है, है ना, डायग्राम ढंग से दिख रहा नहीं है, ये सब बराबर है, डायग्राम एक्यूरेट बना नहीं, ये भी तीन होगा, ये भी तीन होगा, इधर भी इधर भी, है ना, सब सब सेम होगा, ठीक है। तो मैं क्या कर रहा हूं, इस पहले, ये पहले वाले को क्या कर रहा हूं, बस कंसीडर कर रहा हूं, इस पहले वाले में कंसीडर कर रहा हूं, और इस पहले वाले में अपना, पहले वाले में ये जो है मेरा ये आयात, उसको घुमाऊंगा इस जीरो से लेकर यहां तक, और ये क्या है, ये तो चार होगा ना, ये इसकी लंबाई कितनी है, चार, चार है ये, तो ये जीरो होगा, तो ऑब्वियसली ये चार ही होगा ना, क्योंकि ये तो पूरा चार है। मान लो सेंटीमीटर में लेता तो ये चार सेंटीमीटर होता, तो ये होगा जीरो, यहाँ कहीं वन, यहाँ कहीं टू, यहाँ थ्री, यहाँ पे फोर होगा। क्लियर है, समझो बात को, ठीक है। डायग्राम एक्यूरेट बन नहीं पाया, ठीक है, रफली बनाना थोड़ा सा मुश्किल होता है, पूरा मेजरमेंट स्केल वगैरह हो तो बनता है, ठीक है, आप लोग पूरा केयर करेंगे।
तो मैं क्या कर रहा हूँ, इंटीग्रेशन अब कैसे करते हैं हम लोग, ध्यान से देखना। आई हम लोग लेते हैं ए से बी, ए से B y d x, clear है। अब मैं भी ऐसे ही करूंगा, लेकिन इसमें एक ट्विस्ट है। आई ए क्या है, शुरुआत कहां से कर रहे हैं, जीरो से, जीरो, एंड कहां पे कर रहे हैं, फोर, फोर। अब y की वैल्यू यहां से निकालना पड़ेगा, y की वैल्यू पहले निकालो, y की वैल्यू पहले निकालो। क्वेश्चन में जो गिवन रहता है ना उसी से y की वैल्यू निकालेंगे। 16 प्लस वाई स्क्वायर, यहाँ पे y की वैल्यू तो रखना पड़ेगा, तो y की वैल्यू निकाल रहा हूँ, इज इक्वल टू वन। चलो y की वैल्यू निकाला मैं, तो ये वाई स्क्वायर अपॉन नाइन, इसको मैं उस तरफ भेजा तो वन माइनस एक्स स्क्वायर बटा सोलह, क्लियर है। एलसीएम निकाल रहा हूँ मैं, एलसीएम निकाल रहा हूँ, वाई स्क्वायर बटा नाइन, एलसीएम हो जाएगा सोलह, ये हो जाएगा सोलह माइनस एक्स स्क्वायर, क्लियर है क्या। y की वैल्यू निकालना है। अब, अब क्या होगा, इस नौ को उधर भेज देता हूँ, नौ को उधर भेजा तो वाई स्क्वायर, नौ को उधर भेजूंगा तो नौ, सोलह माइनस एक्स स्क्वायर बटा सोलह, क्लियर है क्या। नौ का गुणा अंदर कर दूं, नौ का गुणा अंदर कर दूं, या कुछ कॉमन ले लूं, या कुछ कॉमन ले लूं, बताओ ऐसे में भी बन जाएगा। क्या मैं y का वैल्यू मैं क्या निकालूं, आप लोग ध्यान से देखो कि इंटीग्रेट कर पाओ, कि इंटीग्रेट आप लोग कर पाओ, कि इंटीग्रेट कर पाओ, कैसे करके निकालूं मैं, कैसे करके मैं निकालूं y की वैल्यू की इंटीग्रेट कर पाओ। यहाँ पे एक सूत्र की बात करूंगा मैं, ध्यान से देखते रहना, एक सूत्र की बात करूंगा। तो x square, x square upon x square upon this, okay ठीक, ठीक है, तीन तिया नौ, यहाँ पे सोलह ही है, यहाँ पे सोलह ही है, ठीक है। ये अब इधर देखो, यहाँ पे मैं अब ये स्क्वायर है तो ये अंडर रूट में हो जाएगा, तो y की वैल्यू हो जाएगी रूट, रूट में ये प्लस माइनस में आएगा nine, sixteen minus x square, एक सूत्र आएगा यहाँ पे नया वाला, अपॉन रूट सिक्सटीन। बस ध्यान से देखते रहना ना, यहीं पे देखना है, यहीं पे फंसते हैं लोग। तो ये हो गया y is equal to plus minus, ये रूट नौ को बाहर कर दो, ये ऐसे रूट नौ ऐसे कर सकता हूँ मैं, कर सकता हूँ मैं, बेसिक maths है, अपॉन ये क्या हो जाएगा रूट सोलह हो जाएगा चार, ठीक है, ध्यान से देखते रहना। यहाँ पे मैं किया, ये रूट नौ हो जाएगा, ये y की वैल्यू चल रही है सब, y की वैल्यू, y की वैल्यू है, y is equal to plus minus root नौ को लिख सकता हूँ तीन और ये बटा चार है, और ये क्या हो गया सोलह माइनस एक्स स्क्वायर। ये किसकी वैल्यू आई, y की वैल्यू आ गई, y की वैल्यू आ गई। ये समझ गए भाई, यहाँ पे y स्क्वायर था, यहाँ पे नहीं था, तो दोनों पक्षों में रूट का मल्टीप्लाई किया, या रफ लैंग्वेज में ऐसे बोलते हैं कि ये स्क्वायर उधर जा गया तो यहाँ पे वर्गमूल आ गया, ठीक है, ऐसे भी। तो ये y की वैल्यू आई तो y की वैल्यू मैं इसमें पुट कर देता हूँ, यहाँ पे, यहाँ पे मैं y की वैल्यू में पुट कर रहा हूँ। देखना यहाँ पे एक इंटरेस्टिंग चीज आने वाला है ना, यहाँ पे मैं y की वैल्यू पुट किया, a क्या है मेरा जीरो, b क्या है फोर, y की वैल्यू क्या आई, अब प्लस माइनस आई, दो वैल्यू आई। मैं पहले चतुर्थांश में हूँ, पहले चतुर्थांश, हाँ भाई सबको लूंगा, मैं पहले चतुर्थांश में हूँ, तो पहले चतुर्थांश में y क्या होता है पॉजिटिव, तो पॉजिटिव लूंगा। तीन बटा चार, तीन बटा चार अंडर रूट सोलह को मैं ऐसे लिख सकता हूँ कि चार का स्क्वायर माइनस ये x का स्क्वायर डी एक्स, ये आया। क्लियर है? अब यहां पे मेरे को तो सभी का निकालना है ना, पहला चतुर्थांश, दूसरा चतुर्थांश, तीसरा चतुर्थांश, चौथा चतुर-, चतुर्थांश, पूरे का निकालना है, पूरे दीर्घवृत्त का निकालना है। तो यहाँ पे चारों चतुर्थांश का निकालना है, तो मैं चार का गुणा कर दे रहा हूं, चार का गुणा कर दिया मैं, चार का गुणा कर दिया, चार का गुणा कर दिया, क्योंकि मैं एक का निकाल रहा हूं और मेरे को निकालना तो सबको है, तो मैं क्या किया, एक का निकाला और गुणा चार कर दिया, मतलब चारों को, चारों का ही आ जाएगा, चारों का ही आ जाएगा। क्लियर है क्या? ठीक। अब ये कांस्टेंट को बाहर निकाल देता हूं, चार से चार कट गया तो क्या आया, तीन zero to a under root, ये क्यों ऐसे फोर स्क्वायर किया बताऊंगा, four square minus x square d x. अब इसका एक फॉर्मूला होता है, इसका एक फॉर्मूला होता है, वो फॉर्मूला मैं बता रहा हूं, वो फॉर्मूला मैं आप लोग को बता रहा हूं। उसका फॉर्मूला ये आप लिखेंगे कि इसका फॉर्मूला होता है यहां पे integration a square minus x square d x का फॉर्मूला होता है एक्स बाई टू, और यहां पे जो है वही को लिख दो a square minus x square plus a square by two sine inverse x by a, x by a plus c. ये इसका फॉर्मूला होता है। ये फॉर्मूला मैं यहां पे लगाऊंगा, बस ये सी को नहीं लगाऊंगा। क्यों? क्योंकि ये अनिश्चित समाकलन का फॉर्मूला है, देखो लिमिट नहीं लगा है और यहाँ पे लिमिट लग, लगा है, तो बस सी को नहीं लगाऊंगा। फॉर्मूला दोनों में यूज होता है, अनिश्चित में भी निश्चित में भी सेम फॉर्मूला, बस सी कब लगेगा, अनिश्चित में, निश्चित में सी नहीं लगेगा। लिमिट लगाते हैं हम लोग। जीरो से ये क्या है, ये तो फोर है, जीरो से ये फोर है, ये, ये फोर है, जीरो से, जीरो से ये फोर है, ये। तो ये फॉर्मूला लगाया मैं, तो ये i is equal to three. अब फॉर्मूला लगाओ क्या है, x बाई ए, ठीक है, x by a, x by a under root a square minus x square, a square, a की वैल्यू चार है, ए की वैल्यू चार है, कंपेयर करो, इससे कंपेयर करो, ए स्क्वायर, ये देखो a square minus minus x square, x पहले भी ए की वैल्यू चार निकाल चुके, तो क्या हो जाएगा a square, a square, a का स्क्वायर क्या है, चार का स्क्वायर मतलब सोलह माइनस एक्स स्क्वायर, फिर क्या है plus a square, plus a square, a क्या है चार, यहां से भी देख लो ए है चार, तो ए स्क्वायर क्या हो जाएगा सोलह बटे दो sine inverse, sine inverse x by a, x by a, a क्या है, ए क्या है मेरा, ए है चार। अरे कंपेयर कर लो भाई फॉर्मूला से, ए स्क्वायर है, ये चार स्क्वायर है, तो ए की वैल्यू क्या हुई, ए हुई ना, ये ये हो गया। अब इसमें क्या है, लिमिट पुट करेंगे जीरो से फोर, ये जीरो से फोर, जहां जहां पे भी x है वहां वहां पे मैं लिमिट लगाने वाला हूं। तो इसको मैं मिटाया, इसको मैं मिटाया, अब मैं लिमिट पुट करूंगा। अब ध्यान से देखो, अब लिमिट पुट करने वाला हूं मैं, तो ये i is equal to three, i is equal to three limit put करूंगा। X की जगह ये फोर डाला मैं, ध्यान से देखना बताऊं, x की जगह फोर डालूंगा, ठीक है, ये x की जगह क्या डालूंगा, फोर डालूंगा, सब x की जगह ही मैं डालूंगा पहले अपर लिमिट। तो x की जगह जैसे मैं फोर डालूंगा तो क्या हो जाएगा, चार का स्क्वायर, और चार का स्क्वायर क्या होगा, सोलह, तो सोलह माइनस सोलह हो जाएगा जीरो, और जीरो का गुणा इससे करूंगा तो हो जाएगा जीरो, तो ओवरऑल ये वाला जो फंक्शन है वो जीरो हो जाएगा, तो मैं यहाँ पे सिर्फ जीरो लिख रहा हूं। फिर प्लस प्लस यहाँ पे x की जगह मैं क्या डालूंगा, चार, x की जगह मैं चार डालूंगा, तो ये क्या हो गया, ध्यान से देखना, ये सोलह बटे दो क्या होता है, सोलह बटे दो आठ होता है, ये आठ आठ, sine inverse, sine inverse x की जगह क्या डालूंगा, x की जगह चार डालूंगा, तो चार से चार कट जाएगा तो वन आएगा, ये वन आएगा। ये हो गया अपर लिमिट का काम। माइनस लोअर लिमिट का काम कर रहा हूं अभी मैं, लोअर लिमिट का काम कर रहा हूं। x की जगह मैं जीरो डाला तो ये जीरो हो गया, जीरो का गुणा इससे करूंगा तो जीरो आएगा, तो जीरो आएगा, ठीक है, तो जीरो आएगा तो ये जीरो लिख दिया, जीरो लिख दिया, माइनस, ठीक है, ये प्लस है, प्लस। अब देखो साइन इनवर्स एक्स की जगह जीरो डाल दूंगा तो साइन इनवर्स जीरो, साइन की वैल्यू जीरो किस में होती है, जीरो में होती है, साइन की वैल्यू जीरो किस में होती है, जीरो में होती है। ये ये हुआ ओवरऑल केस। अब आप लोगों को समझ में नहीं आ रहा होगा तो सब एक्स में अपर लिमिट डालना, माइनस फिर लोअर लिमिट डालना, तो यही आएगा, यही आएगा। अब इसको मैं सॉल्व किया तो i is equal to तीन, जीरो प्लस इतना इतना ही होता है, तो ये क्या होगा आठ, sine inverse one, sine inverse one कब होता है, नब्बे में होता है, नब्बे को पाई बाई टू बोलते हैं, पाई बाई टू, दो एकम दो, दो चौक आठ, और यहाँ पे क्या बचा भाई, क्या बचा, i is equal to three four pi, तो क्या बचेगा चार तिया बारह पाई, ये इसका आंसर होगा। बारह पाई इज आंसर, बारह पाई इज आंसर, बारह पाई इज आंसर. और वर्ग इकाई लिखना मत भूलना इसका यूनिट, बारह पाई वर्ग इकाई। ये हो गया इसका आंसर, ये हो गया इसका आंसर। तो कुछ नहीं करते यार, एक फॉर्मूला बस याद रखना है आप लोग को, ये x के रिस्पेक्ट में कर रहे हो तो a से b y dx, बस y की वैल्यू निकाल लो यार, y की वैल्यू निकाल लो, y की वैल्यू निकाल लो। और जो बोला है उसमें वो देखो, इसमें पहला क्वाड्रेंट की बात किया तो पहले क्वाड्रेंट में मैं करा, और क्लोज्ड लेते हैं सब, जितना दिया हुआ है ना मेरे को रेखा सब यूज हो जाना चाहिए, जो भी वक्र दिया है सब यूज हो जाना चाहिए। इसमें भी देखो ये पूरा यूज होना था, ये पूरा यूज होना था, ये पूरा यूज होना था, तो मैं दिमाग लगाया एक का निकाल लो और गुणा चार कर दो, चारों का हो जाएगा, वरना कैसे करना पड़ता, इसका निकालो, इसका निकालो, इसका निकालो, इसका निकालो, फिर सबको जोड़ो, तो टाइम बहुत लगता, तो मैं डायरेक्ट ऐसा कर दिया। क्लियर है क्या ये बात?
क्लियर है बात? तो क्वेश्चन नंबर टू भी हुआ। अब क्वेश्चन नंबर थ्री जो है और क्वेश्चन नंबर फोर, बस दो ही क्वेश्चन बचा है। तो क्वेश्चन नंबर थ्री और फोर अगले वीडियो में देखेंगे, अगले वीडियो में हम लोग देखेंगे। कोशिश करेंगे कि जो अगला वीडियो है वो वीडियो थर्ड होगा, तो वीडियो थर्ड में ही क्वेश्चन नंबर थ्री और क्वेश्चन नंबर फोर आ जाए, और नहीं आएगा तो फिर वीडियो थ्री में इसको रखेंगे और वीडियो फोर में इसको रखेंगे। तो मिलता हूं बच्चों नेक्स्ट वीडियो में क्वेश्चन नंबर तीन के साथ। आपसे बनता है क्या क्वेश्चन नंबर थ्री बनाइए। मिलते हैं बच्चों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, सी यू।